देखो भाई, धमाकेदार एक्शन वाली मूवी आने वाली जिसका नाम है किल। और इस मूवी का टीजर बहुत पहले आ चुका था, इसका ट्रेलर कल आया है। ट्रेलर तो बहुत ही दमदार है भाई। टीजर में जो दिखा था सेम चीज़ यहाँ भी दिख रही है, कुछ चीज़ें डिफरेंस हैं। जैसे ट्रेलर में दिख रहा है कि लगता है कि लक्ष्य भैया को गोली भी लगी है, काफ़ी खूंखार ये फौजी हैं। राघव द्वारा बताया जा रहा है कि एक राक्षस है भाई, साधारण फौजी नहीं है। तो लक्ष्य भैया अपने प्यार को बचाने के लिए यहाँ खूंखार फौजी बने हुए हैं भाई, ठीक है, अच्छी बात है। तो यहाँ हमने देखा लक्ष्य भैया का पहला प्रपोजल, बाकी सब डिस्पोजल। मतलब <laughs> प्रपोजल करने के बाद भैया ट्रेन में जो कांड होने वाला है ना, वो सब डिस्पोज होने वाले हैं, मतलब डिस्पोजल बनने वाले हैं लक्ष्य भैया द्वारा। अब इतने खूंखार फौजी के सामने कोई कैसे टकरा सकता है भैया? टकराने के बाद वो बचेगा कैसे? अब एक ट्रेन में एक से डेढ़ फुट की जगह में इस तरह का एक्शन शूट करना, इस तरह से भयानक एक्शन दिखाना भाई कोई आम बात नहीं है। लक्ष्य भैया इतने पागल हो गए कि भाई इंसान की खोपड़ी जला दे रहे भाई। <laughs> देख के मज़ा आया, ठीक है। राघव लॉरेंस का जैसे देखने का हुलिया देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कोई साइको टाइप का विलन होने वाला भाई, क्योंकि भाई ना लुक में कोई चेंजिंग है ना बॉडी में, मतलब खूंखार तो दिख ही नहीं रहा है, तो क्या हो सकता है, समझ रहे हो आप। और यहाँ पर भी राघव द्वारा मतलब एक कॉमेडी लैंग्वेज यूज किया जा रहा है, तो ये कुछ ज़्यादा ना हो जाए, इसे मूवी पर प्रभाव पड़ सकता है भाई। लेकिन एक चीज़ मैंने नोटिस किया भाई, ट्रेन के जो जितने भी सीन हैं इनके अलावा कुछ दिखाया नहीं गया है। बाकी बाहर जो एक्शन होते हैं ना, ज़मीन पे, फील्ड में, जैसे सिटी में या फिर और कहीं, इस तरह का कोई भी एक्शन या फिर कोई भी चीज़ दिखी नहीं ज़्यादा। एक्शन तो बिल्कुल नहीं दिखा। ट्रेलर में कोई रोमांस, कोई गाना, कोई बकचोदी नहीं है, बस एक्शन ही एक्शन चल रहा है बहुत ही वायलेंट तरीके से। तो ठीक है, मज़ेदार तो लगा भाई, ट्रेलर अच्छा है। बाकी अब ये थोड़ी कि दो घंटे या डेढ़ घंटे की मूवी में पूरा एक्शन ही भरा रहेगा, है ना, कुछ और भी एंगल हो सकते हैं। अगर वो एंगल बेहतरीन नहीं निकले तो मूवी पर तो इफेक्ट पड़ेगा। अब बस एक्शन दिखाया गया ट्रेलर में, तो इससे एक्सपेक्टेशन उतना हाई रखना अच्छी बात नहीं है। लेकिन फिर भी ठीक है, जो भी है ठीक है, मूवी तो देखना बनता है भाई। तो मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, गुड बाय।